असलालेकूं फ्रेंड्स देखें आपके लिए सोटर के बहुत ही प्यारा से डिजाइंग लिखकर आई हूं उटर के बार्डर का डिजाइंग है इसकी फ्रंट साइड है और यह देखें इसकी बैक साइड है कि जितने भी फंदों की आप जरूरत उतने फंदे लेकर आप यह डिजाइंग यह बॉर्डर आप बना सकते हूं चलिए देखते हैं यह बॉर्डर कैसे बनता है वीडियो स्टार्ट करते हूं कि देखें स्लाइप पर हमने दो दो चार दो च्छे दो आठ दो बारा दो च्छोगा और एक पंदरा यह फिफ्टीन फंदे हमने डाले हुए चलिए देखतें डिसाइंग कैसे बनता है कि पहला फंदा कि उल्टा कि यह दिखें कि पहला फंदा उल्टा कि धागा ले जाएंगे पीछे पीछे देखें नीचे स्लाइप लेकर गए एक फंदा खीचा इस फंदे को इस तरह से स्लाइप पर लिया और यह फंदा ढीला ही रहेगा देखिए दो फंदों का एक करेंगे इस तरह से धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा धागा पीछे देखें स्लाइप को इस तरह से नीचे लेकर गए दागा खीचा एक फंदा खीचा फंदा थोड़ा ढीला ही रहेगा अग यह देखिए इन दो फंदों का एक कर लेंगे इस तरह से धागा अपनी हो एक फंदा उल्टा धागा पीछे ये देखिए नीचे फंदा लेकर गए एक फंदा खीचा ये इस तरह से चलाई पर लिया फंदे को दो फंदों का देखिए एक करेंगे इस तरह से धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा धागा पीछे अब ये देखिए स्लाई को इस तरह से लेकर गए नीचे ये देखिए इस तरह से फंदा ले आए ये देखिए फंदा थोड़ धीला ही रहेगा दो फंदों का एक करेंगे इस तरह से धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा तो देखिए धागा पीछे इस तरह से लेक गए एक फंदा ले आए ये रिखिए धागे को इस तरह स्लाई पर चड़ाए और ये दो फंदों का एक कर देए इस तरह से हो गया कि दागा अपनी और एक फंदा उल्टा धागा पीछे इस तरह से फंदा ले कर गया एक फंदा ले आए इस तरह स्लाई पर चड़ाया कि दो का एक कर दिया धागा अपनी और एक फंदा उल्टा धागा पीछे इस तरह से चड़ाया धागी एक फंदा खिच कर ले आए इस तरह से चड़ाया स्लाई पर अभी दो फंदों का एक कर देंगे भागा अपनी हो एक फंदा उल्टा आगे बैक साइड यह देखिए अब आगे अपनी फ्रंट साइड पर बैक साइड हमने कह दिया था हम फ्रंट साइड पर आगे हैं फ्रंट साइड पर यह देखिए पहला फंदा हमने स्लिप किया धागा पीछे दागा पीछे ले गए यह फंदा उल्टा है दागा अपनी हो लेआए एख फंदा उल्टा धागा पीछे अब यह फंदा सीधा दिख रहा है देखे फिर इस तरह स्लाई लेकर गए पीछे की ओर एक फंदा ले आए खिचके अन्दे को इस तरह स्लाई पर चड़ाया इन डो फंदों का एक कर देंगे दागा अपनी हो यह देखिए फंदा ओल्टा दागा पीछे देखिए जिस तरह से स्लाई लेकर गए एक फंदा लेकर रहा है इस तरह से फंदा ओल्टा दागा पीछे यह देखिए इस तरह से लेकर इस लाई फंदा किचकर ले आए यह देखिए इस तरह स्लाई पर चड़ाया फंदा थोड़ा ढ़ी रहेगा इन दो फंदों का एक कर देंगे एक फंदा ओल्टा धागा पीछे यह देखिए अब यह सीधा फंदा दिख रहा है इसको इस तरह से स्लाई पर लेकर यह देखिए यह देखिए अब लागा अपनी ओ एक फंदा ओल्टा धागा पीछे यह देखिए सीधा फंदा दिख रहा है यह दो सीधा पर दिख रहा है इस तरह से स्लाई को लेगे नीचे से पीछे की और यह अपनी और एक फंदा घिश के फिर यह देखिए दो फंदों का एक कर देए इस तरह से दागा अपनी और एक फंदा उल्टा दागा पीछे फिर देखिए सीधा फंदा दिख रहा है यह देखिए कंदा खिश कर लिया है तरह से इसको स्लाइब पर चड़ाया अब दो फंदों का एक कर देंगे इस फ्रंट से धीला धीला ही बनेगा बहुत टाइट नहीं बनाईएगा और टाइट कर देंगे तो बिजाइंग उभर कर नहीं आएगा आगे बैक साइड पर बैक साइड पर पहला फंदा स्लिप किया धागा पीछे अब यह रो देखिए पूरी सीधी सीधी बुनेंगे इसके इसको पूर्टा बुन लेंगे यह देखिए बॉर्डर इस तरह से आया है और यह दिखिए यह इस तरह से दोनों यह एक जैसा है इस तरह से यह बॉर्डर बनेगा इसको आप लेड़ी सूटर में डालिए बच्चों के सूटर में डालिए आस्तीन पर प्रंट साइड बैक साइड पर बहुत ही प्यारा लगता है उब्रा उब्रा साथ है यह देखिए फ्रेंट्स दोनों बार्डर सीम है फ्रेंट्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर एंड सिस्क्राइब के एंड है लुई मारे बेकाइब झाल झाल झाल